Hindi kahani, सोने का स्पर्श। यह कहानी है ग्रीस के एक राजा मिडास की। वह बड़ा लालची था। उसका सबसे प्रिय काम था ज्यादा से ज्यादा सोना जमा करना और उन्हें गिनते रहना। वह बड़े से महल में रहता था, पर उसे और ज्यादा बड़ा महल चाहिए था। ढेर सारे नौकर चाकर थे, पर और नौकर चाहिए थे। और उसकी एक प्यारी सी बेटी थी, जिससे वह सबसे ज्यादा प्यार करता था। उसके महल के आगे एक सुंदर सा बगीचा था। उसकी बेटी को उस बगीचे में खेलना कूदना बहुत पसंद था। सुंदर सुंदर फल फूल उसे बहुत अच्छे लगते थे। पर मिडास उन्हें देखकर सोचता कि ये सब सोने के होते तो कितना अच्छा होता। दिन का ज्यादा समय वह अपने खजाने में ही बीतता और सोचता रहता कि किसी तरह उसे और ज्यादा खजाना मिल जाए। एक दिन उसके सामने एक देवता प्रकट हो गए। उन्होंने पूछा, मिडास, इतना सब कुछ तो है तुम्हारे पास, फिर तुम दुखी क्यों रहते हो? क्योंकि मैं और ज्यादा पाना चाहता हूँ, मिडास ने हाथ जोड़कर कहा। ठीक है, फिर मांगो तुम्हें क्या चाहिए? देवता ने फिर पूछा। देवता की बात सुनकर मिडास बहुत खुश हुआ। वह सोचने लगा कि वह देवता से ऐसा क्या मांगे जिससे कि उसे ज्यादा से ज्यादा फायदा हो। थोड़ी देर दिमाग के घोड़े दौड़ाने के बाद बोला, मुझे तो बहुत ज्यादा चाहिए। क्या ऐसा हो सकता है कि मेरे छूने से कोई सामान सोने में बदल जाए? तब मैं बहुत सारा सोना जमा कर लूंगा। बिल्कुल हो सकता है। अगर तुम्हें यही चाहिए तो ठीक है। कल सुबह सोकर उठने के बाद तुम जो कुछ स्पर्श करोगे वह सोने में बदल जाएगा, देवता ने कहा और गायब हो गए। मिडास को अपने कानों पर और अभी अभी उसने जो देखा उस पर यकीन नहीं हो रहा था। एक देवता उसे इतना बड़ा वरदान देकर गए थे। उसे इतनी उत्तेजना हो रही थी कि रात में उसे नींद नहीं आ रही थी। उसे लग रहा था कि कब सवेरा हो और वह हर चीज को छू चुकार सोने का बना दे। सोने का महल, सोने का बगीचा, सब कुछ चारों तरफ सोने का होगा। वह दुनिया में सबसे अमीर बन जाएगा। यह सब सपना देखते हुए आखिरकार वह सो गया। सुबह आंख खुली तो देवता की बात उसे याद आ गई। वह उठने लगा तो उसका पलंग सोने का बन गया। यह देखकर वह खुशी से उछाल पड़ा। वह दौड़ दौड़कर अपने कमरे में रखी हर चीज छूने लगा और पल भर में वह चीज सोने में बदलकर जगमगाने लगती। वह पागल जैसा हो गया, कमरे के बाहर दौड़ा और हर चीज को छू छू कर सोने का बनाने लगा। उसका पूरा महल सोने का हो गया। वह खुशी से जोर जोर से ठहाका लगाने लगा, मैं बन गया दुनिया का सबसे अमीर आदमी।
फिर वह बगीचे की तरफ दौड़ा और वहां भी उसने सारे फूल, पत्ते, पेड़, पौधे, पूरा बगीचा सोने का बना दिया। इतनी भागा दौड़ी में उसे तेज भूख लग गई। वह महल के अंदर दौड़ा खाना खाने के लिए। खाने की मेज पर तरह तरह के पकवान सजे थे। जल्दी से कुछ अंगूर उठाकर उसने अपने मुंह में डाला, पर यह क्या, उसके मुंह में तो सोने के अंगूर थे। उसके दांत टूटते टूटते बचे। वह जो कुछ भी खाने की कोशिश करता वह सोने में बदल जाती और वह खा नहीं पा रहा था। फिर उसने पानी पीने की कोशिश की तो जैसे उसके मुंह में पिघला हुआ सोना था, उसे तुरंत बाहर फेंकना पड़ा और दुखी होकर बैठ गया कि अब वह खाना कैसे खाए। तभी बाहर से उसकी बेटी रोती हुई आई, पिताजी पिताजी, मेरा प्यारा सुंदर बगीचा पूरा बर्बाद हो गया। फूल पत्ते अब रंग बिरंगे और खुशबूदार नहीं हैं, सब कुछ पीला और सख्त है। यह कहती हुई वह रोते रोते आई और मिडास के गले आ लगी। वह कुछ बोल पाता इससे पहले ही उसकी प्यारी बेटी उसकी आंखों के सामने बन गई सोने की। यह देखकर मिडास फूट फूट कर रोने लगा और चीखते हुए बोला, हे देवता, मुझे यह वरदान नहीं चाहिए, कृपा करके यह वरदान वापस ले लो। इस तरह से वह बहुत देर तक रोता रहा और देवता को याद करता रहा। देवता फिर से उसके सामने प्रकट हुए और उसे उसके महल के पास वाली नदी में जाकर नहाने के लिए कहा। नहाते वक्त जादू उसकी हाथों से बहकर नदी के पानी में जा मिला और वह जादू से मुक्त हो गया। वापस जब वह अपने बगीचे में आया तो उसे यह देखकर बड़ी खुशी हुई कि सब कुछ पहले जैसा हो गया था। उसकी जीती जागती बेटी उसे अंदर से आती नजर आई तो उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। उसने सबक सीख लिया था कि लालच बहुत बुरी बला है और यह भी कि रंग बिरंगी दुनिया और प्यार सोने से कहीं अधिक मूल्यवान है। लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए।